हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। तो आज मैं आपको अपना गार्डन का overview दिखाने वाली हूँ। तो ये वीडियो एक वीक पहले का है, लेकिन मैं इसे पोस्ट करने में लेट हो गई हूँ। तो ये देखिए, सबसे पहले मेरा जरबेरा का plants, इसमें कलियाँ तो अभी आई हुई हैं, तो इनमें खिलने का इंतज़ार है। तो जल्दी इसमें फूल आएंगे तो मैं आपको दिखाऊंगी। इसके फूल बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। मेरे पास दो हाइब्रिड और तीन देसी जरबेरा है। और ये देखिए, ये बेगम बहार के फूल, जिसे टीपू चाइना भी कहते हैं। इसके फूल बहुत ही खूबसूरत होते हैं और पूरे साल ही ये फूल खिलते रहते हैं। कुछ दिन का रेस्ट ले लेकर ये खिलते हैं। तो अभी देखिए इसमें कितनी सारी कलियां आई हुई हैं। और ये देखिए इधर मेरा ये हाइब्रिड पिंक गुड़हल, इसमें बारिश पड़ने की वजह से अभी जो लगातार बारिश हुई थी उसमें बारिश पड़ने की वजह से बहुत सारे फूल अभी पानी से भर गए हैं। और ये देखिए पेंटास के मेरे फ्लावर्स, देखिए पेंटास में भी बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग हो रही है। तो अभी जब ये फ्लावर्स पेंट हो जाएंगे तो इनको मैं काटते जाऊंगी तो प्लांट और भी बहुत ही घना हो जाएगा और ख़ूबसूरत दिखेगा। तो जब ये फूलों से भर जाता है तो बहुत ही सुंदर दिखता है और ये भी पूरे साल चलता है प्लांट। और ये देखिए मेरी कुछ कटिंग से लगी हुई गुलदाउदी है इधर, ये वाइट वाली अभी खिली रही है धीरे धीरे, और ये भी कटिंग से लगी हुई है। ये सब पॉम पॉम वैरायटी है, मेरे लास्ट ईयर की है ये जो वाइट और पिंक वाली है। और ये देखिए कलांचो के plants पे भी अभी बर्ड्स पूरी तरह से बन गए हैं, तो इसमें भी फूल खिलेंगे तब मैं आपको दिखाऊंगी। और स्ट्रॉबेरी के plants देखिए बारिश पड़ने की वजह से बहुत ही ज़्यादा हेल्दी हो गए हैं। और इधर देखिए मेरे सारे मैरीगोल्ड के plants, जो ये सेकंड फ्लावरिंग है इन सारे plants की, एक बार इन्होंने भर भर के फ्लावरिंग दे दिया है, अब ये सेकंड टाइम ये फ्लावरिंग दे रहे हैं। और इसके बाद पौधों को बचाना थोड़ा मुश्किल है, इनका जो टाइम पीरियड है वो ख़त्म हो जाता है। दो से तीन बार ये फ्लावरिंग कर पाते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा तीन बार करेंगे। ये देखिए इनमें भी बारिश की पानी भर गई है, तो इसको इस तरह से झाड़ देते हैं क्योंकि ये फूल ज़्यादा जल्दी ख़त्म हो जाते हैं। अगर बारिश का पानी इस पर पड़ जाए या पानी आप डायरेक्टली अगर फूल पे डालते हैं तो पौधे बहुत जल्दी ख़राब होते हैं। और ये देखिए नीचे मेरे बेबी अडेनियम्स रखे हुए हैं, तो यहाँ पे इनको धूप अच्छी मिलती है इसलिए मैंने इसको यहाँ पे रखा हुआ है। और ये देखिए इस अडेनियम में कितनी अच्छी ब्लूमिंग हुई है, कितने सुंदर फूल खिले हुए हैं। तो अभी अडेनियम में भी कुछ कुछ में फ्लावरिंग्स हो रही है, दो तीन प्लांट में बहुत ही सुंदर, कुछ में कलियाँ भी बनी हुई हैं और कुछ कलियाँ अभी गिर भी जा रही है ज़्यादा ठंड की वजह से। तो देखिए ये सब कलियाँ जैसे ये भी पानी से ख़राब हो गई, नहीं तो कुछ दिन और ये फूल ऐसे ही रहते पौधे पे, बहुत ही सुंदर लगते, लेकिन पानी से सारे फूल ख़राब हो रहे हैं। तो ये वीडियो जो तीन दिन की बारिश हुई थी उसके बाद का है, इसलिए अभी आपको फूलों पे पानी दिख रहा है। और ये देखिए पिटूनिया कितने खूबसूरत लग रहे हैं और इनकी रेगुलर पिंचिंग करते रहेंगे तभी हम इतनी घना प्लांट हमारा घना बनेगा और बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग देगा। और पानी पड़े हुए फूल तो इसमें हमें सबसे पहले हटाना चाहिए क्योंकि इसमें फंगस बहुत जल्दी लगती है, तो इन पे पानी वाले फूल बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है।
आप नहीं तो पौधे गल जाएंगे। तो देखिए वीडियो बनाते बनाते ही मैंने काफ़ी सारे इसमें फ्लावर्स पिंच कर दिए हैं। तो जितनी पिंचिंग हम करेंगे उतना ज़्यादा ये घना बनेगा और उतना ज़्यादा फ्लावरिंग होगी इसमें। तो इन दो plants के बिना मुझे अपना winter garden अधूरा सा लगता है। गेंदा और पिटूनिया, ये दोनों ही मेरे गार्डन में सबसे ज़्यादा बाहर लेके आए हुए रहते हैं। बहुत ही कलरफुल पिटूनिया के जो फ्लावर्स होते हैं बहुत ही सुंदर लगते हैं। और देखिए ये पिटूनिया के plants अभी आप पंद्रह से बीस रुपए में ला के नर्सरी से लगा सकते हैं। और ये प्लांट आपको मार्च अप्रैल तक अगर आप इसे अच्छे से केयर करें इसकी तो मार्च अप्रैल तक बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग देता है और छोटे से छोटे पॉट्स में ये लग जाता है। इन्हें सिर्फ अच्छी धूप चाहिए होती है। और ये देखिए इधर वाइट वाले मैरीगोल्ड, ये बहुत ही सुंदर लगते हैं, इनका एकदम अलग सा ही कलर निकल के आता है। इधर देखिए डायंथस में भी अभी फ्लावरिंग हो रही है और कार्नेशन में भी बर्ड्स बने हुए हैं, तो इनमें भी जल्दी फ्लावरिंग दिखेगी। ये मुझे जैसे जैसे फ्लावर्स दिखते जा रहे हैं उनको मैं हटाते भी जा रही हूँ, क्योंकि इनको छोड़ने पे ये plants मेरे पूरे ही ख़त्म हो जाएंगे। ये सीड भी बनाने लगते हैं और अभी तो बारिश के पानी की वजह से फंगस भी लग जाएंगे। और देखिए सामने जो गुलदाउदी दिख रही है इनको भी मैं कट करके अभी इनमें फिर से इन्हें फ्लावरिंग के लिए तैयार करूँगी कंपोस्ट दे के। और यहाँ पे देखिए गुड़हल में भी अभी रुक रुक के कुछ कुछ फ्लावर्स आ रहे हैं। अभी दो फूल इसमें खिले हुए हैं, तो डेली कोई ना कोई प्लांट इसमें फ्लावरिंग करते ही रहता है। और ये देखिए अभी पूरी तरह से धूप नहीं निकला है तो ये फ्लावर खुला नहीं है, ये भी धीरे धीरे खुल जाएगा। और फ्लावर्स के साइज़ थोड़े से छोटे हो गए हैं, लेकिन बहुत ही सुंदर फ्लावरिंग हो रही है। और इधर देखिए रोज़ जो हमारे मेरे रखे हुए मैंने सबको प्रून कर दिया था, तो सब में अब कलियां बनना शुरू हो गई हैं और धीरे धीरे फ्लावरिंग आप पे आने वाले हैं सारे। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। Thank you for watching.